हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही बेहतरीन टेस्टी सी मार्केट जैसी महंगी मिठाई, एकदम बजट में घर के ही सामान से, जिसमें ना आपको गैस चलाना है, ना ही मावा, ना दूध, ना मलाई की ज़रूरत होगी। बहुत फटाफट से बन कर के तैयार हो जाएगी और एकदम टेस्टी वाली। उसके लिए आपको वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखना होगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आपको क्या करना है कि एक कटोरी या कप सेट कर लेना है मेज़रमेंट के लिए। तो मैंने एक कटोरी सेट कर ली थी, उसी कटोरी से एक कटोरी मखाने और थोड़े से काजू ले लिए थे। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको बढ़िया से बारीक पीस लेना है। आप चाहें तो काजू स्किप भी कर सकते हैं या अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं। आपको इसको एकदम वहीं पीस लेना है, एकदम बारीक सा। हम इसको बारीक पीसेंगे ना तो हमारी मिठाई का टेक्सचर बहुत ही अच्छा सॉफ्ट रहेगा। अभी एक मिक्सिंग बाउल ले लेंगे, कोई भी एक बर्तन ले लीजिए आप थोड़ा बड़ा सा, और उसमें मैंने इसको खाली कर लिया है। अभी सेम मिक्सर जार में हमें पीसना है चीनी। तो वही जो सेट कर ली थी मैंने कटोरी, उससे हाफ कटोरी मैंने चीनी ले ली है। आप थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं और हमें इसको अच्छा बारीक पीस लेना है। उसके बाद जो मेन इंग्रेडिएंट है, जो हमारी मिठाई को महंगी वाली मार्केट की मिठाई बनाएगा, वो है पनीर। मैंने ये आधा कटोरी पनीर लिया है, साथ ही में आधा कटोरी मिल्क पाउडर लिया है। पनीर को बहुत अच्छे से मैश कर लिया था। उसके बाद हम इसमें डालेंगे वनीला एसेंस। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालिए, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब जो मेन काम हमें करना है वो ये कि हमें इसको बहुत अच्छे से मैश करना है। जितना अच्छे से आप इसको मैश करेंगे ना, हमारी जो मिठाई है एकदम सॉफ्ट और बहुत क्रीमी सा टेक्सचर आएगा। और पनीर में बहुत अच्छा मॉइस्चर है, तो जिसके लिए आपको इसमें ना ही मलाई डालनी है, ना ही दूध या कुछ भी डालने की ज़रूरत होगी। ये जैसे जैसे आप इसको मैश करते जाएंगे ये एकदम से सॉफ्ट होता जाएगा। तो मैंने इसको लगभग दो तीन मिनट अच्छे से मैश किया। तो अभी आप देख सकते हैं कि इसका टेक्सचर एक डो के फॉर्म में आने लग गया है और पनीर है तो हमें इसको अच्छे से मिलाना है। तो बस इसी तरीके से ये बहुत अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ मैं आप सभी के साथ एक बात शेयर करना चाहती हूँ कि मुझे खाना था नारियल पाक, तो मैंने सोचा कि इसमें नारियल पाउडर डाल देती हूँ। तो जब मैंने इसमें नारियल पाउडर डाल दिया चीनी के साथ पीस कर, तो ये थोड़ा सा बुरबुरा हो गया था, इसकी बाइंडिंग अच्छी नहीं आ रही थी, इसीलिए मैंने कोकोनट पाउडर स्किप कर दिया है। बट एक बात बताऊँ, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आ रहा था। तो अगर आप चाहें तो नारियल पाउडर डाल सकते हैं, बस इसमें थोड़ी सी बाइंडिंग में प्रॉब्लम आ जाएगी। बट ओवरऑल मिठाई तो बहुत अच्छी बन करके तैयार हुई थी। तो ये देखिए अभी मैंने इसको अच्छे से बाइंड कर लिया है, बट ये नारियल पाउडर के कारण थोड़ा सा बिखर रहा है, तो इसलिए आप ना डालें तो बेहतर है।
बस अभी हमें क्या करना है, हम जो मिठाई बना रहे हैं वो दो कलर में बना रहे हैं, जो मार्केट में महंगी वाली मिठाई मिलती है ना एकदम वैसी। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले इसको हाफ में डिवाइड किया और जो हाफ था उसका भी हाफ कर लिया। और जो छोटा वाला हिस्सा है ना, हम उसमें डालने वाले हैं कलर। तो एक और बात मैं यहाँ पे बता देती हूँ कि ये है एकदम ऑप्शनल। अगर आप एक कलर में बनाना चाहते हो तो एक कलर में बनाइए, बट ये दो कलर में और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगती है, इसलिए मैंने इसमें डाला येलो फूड कलर। अगर आप चाहें तो ग्रीन, रेड, पिंक जो भी आपको पसंद है वो कलर आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हमें इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए मैंने इसको कर लिया अच्छे से मिक्स और इसका कलर भी एकदम कितना बढ़िया वाला आ गया है ना। तो अभी मैं इसका रोल बना लूँगी। देखिए आप इसमें बहुत ज़्यादा दम नहीं लगाना है, बहुत सॉफ्ट हाथों से आराम से हम इसको इस तरह से दबाएंगे और इस तरह से एक सिलेंड्रिकल शेप में इसका रोल बना करके रेडी कर लेंगे। ये बहुत ही आसानी से बन जाएगा। और फ्रेंड्स आप इसको ज़रूर से बना करके देखिएगा और वीडियो आपको अच्छी लग रही हो ना तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को। अभी मैंने ले ली है एक प्लास्टिक की शीट, उसमें जो हमारा वाइट वाला डो है हम इसे रखेंगे। आप चाहे तो हाथों की हेल्प से फैलाइए या तो इसको बेलन की हेल्प से हम इसको फैला लेते हैं। अभी ये थोड़ा सा खिंचा खिंचा सा दिख रहा है, अब बिना कोकोनट पाउडर के आप बनाएंगे तो ये बहुत आराम से फैल जाएगा। तो देखिए इस तरह से बहुत हल्के हाथों से आराम से हम इसको बेल लेंगे। फ्रेंड्स आप इसको फेस्टिवल्स में या ऐसे भी मेहमान आते हैं या जब भी आपका मीठा खाने का मन करे आप इसको ज़रूर से बना करके देखिएगा। यकीन मानिए ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रही थी, मार्केट की महंगी मिठाई जैसी, और इसको बनाना बहुत ही आसान है। वीडियो में दिखाने के कारण इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, नहीं तो इसको आप आराम से 10 से 15 मिनट में फटाफट से बना करके रेडी कर सकते हैं। इस तरह से मैंने इसको बेल लिया है। अब हम रखेंगे बीच में इसका रोल। और एक यहाँ पर ख़ास बात आपको ध्यान रखनी है, इसका जो आप रोल बनाएंगे बहुत टाइट बनाना है, नहीं तो इसमें बीच में गैप रह जाएगा तो ये टूटेगी, अच्छे से नहीं बनेगी। तो इस तरह से इसको रखते हुए बहुत टाइटली आपको इसका डो बना लेना है। ये देखिए एक बार मैंने बनाया था तो वो हल्का सा रह गया था लूज़, तो मैंने इसको फिर से पकड़ करके एकदम टाइट डो इसका बना लिया है। और अब हम इसको क्या करेंगे, अच्छे से फोल्ड करके फ्रिज में रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। मैंने इसको 5 मिनट के लिए फ्रीज़र में रखा था, उतने में भी इसका काम हो गया था। तो अभी मैंने इसको फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और अभी ये देखिए बहुत अच्छे से सेट हो गया है। अब हम कर देते हैं इसकी कटिंग। आप चाहें तो पहले इसकी साइड्स को थोड़ा-थोड़ा निकाल लीजिए। ये देखिए साइड थोड़ी सी गोल रह जाती है तो वो देखने में अच्छा नहीं लगता, बट खाने में तो बहुत अच्छा लगता है। अभी मैं इसके पीसेस काट लूँगी। ये देखिए तो इस तरीके से पीसेस हमें इसके मोटे पतले आप आपके हिसाब से काट लीजिए, भाई खाना तो आप ही को है। और हाँ, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के लिए चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। अरे बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि ऐसी ही बढ़िया वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।
अब हम इसको कर देते हैं थोड़ा सा गार्निश। मार्केट की महंगी मिठाई जो बना रहे हैं, तो बस मैंने इसमें लगा दिया है थोड़ा सा सिल्वर वर्क और ऊपर से लगा दिया है पिस्ता। एकदम ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें बादाम काजू भी लगा सकते हैं, बट ये पिस्ते से बहुत ज़्यादा बढ़िया दिख रहा है। तो खाइए, खिलाइए, मज़े लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए।